नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आई होप आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफी ज्यादा धमाकेदार होने वाली है, बिकॉज आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा स्टॉक बताने जा रहा हूं जिसने यहाँ पे धमाकेदार Stock Split अनाउंस किया है टू इस टू टेन के रेशियो से। दोस्तों टू इस टू टेन के रेशियो का मतलब ये है, अगर आपके पास में इस कंपनी के दो स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपके दो स्टॉक्स दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। एंड दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर इसी स्टॉक की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इसके फंडामेंटल्स कैसे हैं, फाइनेंशियल्स कैसे हैं, साथ ही साथ में हम बात करेंगे इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में एंड साथ ही साथ में बताऊंगा इसी announcement से रिलेटेड और चीज़ों के बारे में। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना, बिकॉज अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप करोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन मिस कर जाओगे इसी स्टॉक के बारे में, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं आपको कौन सा है स्टॉक जिसने यहाँ पे धमाकेदार Stock Split अनाउंस किया है टू इस टू टेन के रेशियो से। दोस्तों इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इसके कुछ और डिटेल्स के बारे में बता देता हूं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्टॉक के पास्ट रिटर्न्स की। तो पास्ट वन ईयर के अंदर में स्टॉक ने 835.34% के रिटर्न्स दिए हैं, जो कि एक साल के हिसाब से काफी ज्यादा धमाकेदार रिटर्न्स हैं। वहीं अगर हम बात करें स्टॉक के करंट प्राइस की तो करंटली 256.75 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। एंड वहीं अगर हम बात करें स्टॉक के परफॉर्मेंस की तो जो 52 वीक लो है स्टॉक का वो सिर्फ 14.05 रुपीस का है एंड जो 52 वीक हाई है वो 346.15 रुपीस का है। स्टॉक का जो करंट प्राइस है करंटली अपने 52 वीक हाई की तरफ मूव कर रहा है, जो कि हमें यह बताता है कि ये जो स्टॉक है अभी एक अप ट्रेंड के अंदर में मूव कर रहा है। चलिए बात कर लेते हैं इस कंपनी के फंडामेंटल्स की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन की। तो इस कंपनी का जो मार्केट कैप है वो है 179 करोड़ का। वहीं अगर हम बात करें इस कंपनी के पीई रेशियो की तो वो 234.84 का है, जो कि काफी ज्यादा हाई है। आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि 30 के नीचे पीई रेशियो अच्छा माना जाता है, तो ये काफी ज्यादा हाई है। वहीं अगर हम बात करें इस कंपनी के पीबी रेशियो की तो वो 13.76 का है। इंडस्ट्री पी यहाँ पे 20.62 का है and debt to equity ratio यहाँ पे 0.01 का है, जिसका मतलब ये है कि ये जो कंपनी है एकदम डेट फ्री है। चलिए बात कर लेते हैं इस कंपनी के आरओई की, रिटर्न ऑन इक्विटी की, तो वो 5.38 की है, जो कि काफ़ी कम है, बिकॉज एवरेजली यहाँ पे 10 टू 12% की एवरेज मानी जाती है एंड ये काफ़ी ज़्यादा कम है। वहीं अगर हम बात करें इस कंपनी के ईपीएस की तो वो 1.20 का है, डिविडेंड यील्ड यहाँ पे जीरो की है, बुक वैल्यू स्टॉक की 20.40 रुपीज़ की है एंड वहीं अगर हम बात करें फेस वैल्यू की तो वो यहाँ पे टेन रुपीज़ की है। चलिए बात कर लेते हैं अब इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे रेवेन्यू की 2018 से लेकर 2022 तक के डेटा की। तो 2018 में यहाँ पे रेवेन्यू 1 करोड़ का था, उसके बाद 2019 में घट के 0.57 करोड़ पे आया, उसके बाद 2020 में वापस बढ़ के 1 करोड़ पे आया एंड उसके बाद 2021 में 0.94 करोड़ हुआ एंड उसके बाद करंट ईयर 2022 के अंदर में ये 0.99 करोड़ पे है। वहीं पर अगर हम बात करें इस कंपनी के प्रॉफिट की तो 2018 में प्रॉफिट 0.01 करोड़ का था एंड वहीं 2019 के अंदर में कंपनी यहाँ पे लॉस में चली गई थी 0.34 करोड़ के एंड उसके बाद 2020 में यहाँ पे प्रॉफिट होना स्टार्ट हुआ 0.01 करोड़ का एंड करंट ईयर 2022 के अंदर में प्रॉफिट 0.68 करोड़ पे आ चुका है।
चलिए बात कर लेते हैं इस कंपनी की नेटवर्थ की। तो 2018 के अंदर में नेटवर्थ यहाँ पे 12 करोड़ की थी एंड 2018 से लेकर 2021 तक कंसिस्टेंटली जो नेटवर्थ है वो 12 करोड़ पे रही, बट करंट ईयर 2022 के अंदर में 13 करोड़ पे आ चुकी है। तो ऑल ओवर अगर फाइनेंशियल्स की बात करूँ तो हमें एवरेज देखने को मिल रहे हैं, ज़्यादा कुछ खास नहीं देखने को मिल रहे। चलिए बात कर लेते हैं इस कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे जून 2021 के पैटर्न्स की, देन उसे हम कंपेयर करेंगे यहाँ पे जून 2022 से। तो जून 2021 के अंदर प्रमोटर्स के पास यहाँ पे 74.99% का स्टेक था कंपनी में and rest of the stake जो कि था 25.01% का वो रिटेल इन्वेस्टर्स का था। वहीं इसे कंपेयर करें हम जून 2022 से, तो यहाँ पे प्रमोटर्स का जो करंट स्टेक है 68.74% पे आ चुका है। अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पे 6.8% की सेलिंग करी है प्रमोटर्स ने। वहीं अगर हम बात करें रिटेल इन्वेस्टर्स की तो इनका स्टेक 31.26% पे आ चुका है। अप्रॉक्सीमेटली उतनी जितनी सेलिंग करी है प्रमोटर्स ने वो स्टेक यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स ने परचेज कर लिया जो कि सिक्स टू सेवन परसेंट के आसपास का है। And all over share holding patterns की बात करूँ तो ज़्यादा खास नहीं देखने को मिल रहे, बट एक बात अच्छी है कि प्रमोटर्स के पास अभी भी मेजोरिटी स्टेक है कंपनी के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है S N T corporation limited and वहीं अगर कंपनी के बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के कोड की बात करें तो वो है five one four one nine seven. And वहीं अगर हम बात करें कंपनी की ऑफिशियल announcement की तो आप अपने स्क्रीन के ऊपर कंपनी का ऑफिशियल लेटर देख सकते हैं, जहाँ पे कंपनी ने यहाँ पे Stock Split अनाउंस किया टू इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपके दो स्टॉक्स दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। कंपनी ने अभी तक इसकी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट नहीं अनाउंस करी है, तो कंपनी यहाँ पे जैसी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस करेगी मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। एंड दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बिकॉज फिनो मीडिया के अंदर आपको stock market से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल देन बाय।